गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट इस अवर EBS क्लास यस्टरडे वी रेट चेप्टर चेप्टर नमबर 16 ग्रीन प्लांट्स नाव तुडे वी बिल कंटिन्यू इट देखिए जस्ट लाइक अबर बॉड़ी अब प्लांट आल्सो हैस मैनी प्लांट्स हमारी जैसे हमाارे श्रीर के बहुत सारे पार्ट्स होते हैं अब प्लांट आल्सो हैस मैनी पार्ट्स उसी तरीके से प्लांट्स के भी बहुत सारे पार्ट्स होते हैं First, it has roots, which lie under the ground ये क्या है, it has roots, इसकी ये roots माने जड़े हैं जो ये जड़े होती है, which lie under the ground जो की जमीन के अंदर फैली हुई होती है Roots store food for the plants और roots क्या है जो plants का भोजन होता है वो store करता है आप जो भी plants के लिए मिट्टी में खाद वगेरा डालते हैं वो सब क्या होता है Root जो है वो store करता है It has a stem अब ये क्या है ये है stem ये इसके तने है The stem holds up the leaves and flower of the plant और जो stem होता है वो plants की leaves को और flowers को होल्ड करके पकड़के रखता है It has branches on its stem जो stem की क्या है ये देखिए ये क्या है ये branches कहलाती है ठीक है branches शाखाएं कहलाती है The branches be your leaves, flower and fruits जो branches है उन पर क्या क्या होता है Leaves branches पे देखिए Leaves निकलती है and flower उस पे ही flower होते है और उस पर ही fruits भी होते है The leaves make food for the plants और जो leaves है वो क्या करती है plants के लिए भोजन बनाती है Plants need air, water, sunlight and soil to grow Plants किस के लिए को किस किस चीज की ज़रुवत होती है Air, हवा, water, पानी, sunlight, सूरज की रोशनी and soil to grow Plants को बढ़ने के लिए air, water, sunlight और soil की ज़रुवत होती है अब ये देखिए इना nut shell आपको पूरे चेप्टर में आपने क्या क्या पढ़ा वो एक छोटा सा उसका nut shell में आपको बताया हुआ है There are different types of plants आपने पढ़ा Strong plants are called trees, जो बड़े और छोटे plants होते हैं वो trees कहलाते हैं Climbers need support to stand, जो climbers होते हैं वो उन्हें support देने के लिए खड़े होते हैं Plants that grow along the ground are called creepers और जो plants को grow along the ground में जमीन में नीचे करने के लिए फैले होते हैं वो क्या कहलाते हैं? This is called creepers Plants are useful to us in many ways और plants क्या हैं? वो हमारे लिए कई तरीकों से useful हैं अब है words to know Bushy, thick, भुशी का मतलब है Thick, climb, to move up towards the top of something Climb का मतलब हमें move up करने के लिए जो top पर पहुँचाने के लिए किसी चीज की जरूवत है Soil, the upper layer of the earth in which plants grow जो स्वाइल है, वो जमीन की एक अपर लेयर है जिसको से plants बढ़ते हैं Thonny, having money thons is picky Creep, move slowly Creep क्या है? वो धीरे धीरे बढ़ते हैं Okay, do you understand? Write down these words in your notebooks Thank you and have a nice day